डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Study With Dular में। तो बच्चों यहाँ पे Class 7 NCERT का मैथ हमारे पास है और यह है चैप्टर 4 Simple Equation. Simple equation मतलब सरल समीकरण जिसको हिंदी में कहा जाता है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन आप सिक्स क्लास में कुछ बनाए हैं और इसमें जो है थोड़ा सा आगे बढ़ेगा और इसमें आपको कुछ अधिक इक्वेशन की जानकारी मिलेगा, उसको बनाने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इक्वेशन के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी प्राप्त कर लेंगे, जिससे क्या है कि हमें बनाने में, समझने में हमें सुविधा होगा। और यहाँ पे जैसे कि बतलाया जा रहा है कि जब टीचर क्लास में आ रही है और बच्चों को बोल रही है कि आज आप लोग को समीकरण बनाने के लिए सिखाया जाएगा, इक्वेशन बनाने के लिए सिखाया जाएगा, ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, तो कुछ बच्चे उत्साहित हो जाते हैं। और यहाँ पे जैसे कि कुछ बच्चे जो है दूसरे बच्चे को पूछ रहे हैं कि अपने मन में आप कुछ भी नंबर आप सोच लो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बतला रहा है कि आप नंबर सोच लो, एक प्रेजेंट there game, एक गेम के रूप में, ठीक है। तो एक नंबर कुछ भी सोच लेना, उस नंबर को पता नहीं है, बच्चे ने सोच लिया, सोच लिया तो क्या सोच लिया, कुछ भी सोच लिया तो उसको हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। उस नंबर को सोच लिया तो एक्स मान लेते हैं। और फिर उसको कहा गया कि आपने जो नंबर सोच लिया है उसको फोर से मल्टीप्लाई कर देना है, उसको फोर से मल्टीप्लाई कर देना है। तो क्या हो गया वो, ये हो गया फोर से मल्टीप्लाई हो गया, फोर एक्स हो गया। फिर उसमें जो है उस मल्टीप्लाई में फाइव एड कर देना है, फाइव एड कर देना है, ये इक्वेशन हो गया। और फिर उस बच्चे को पूछा गया कि इतना कुछ करने के बाद क्या रिजल्ट आया, क्या आंसर आया आपके पास। तो उस बच्चे ने जवाब दिया कि सिक्सटी फाइव आंसर आया। ये इक्वेशन हो गया, ये इक्वेशन हो गया। और सिक्सटी फाइव आया तो इस एक्स को अगर हम निकाल लेते हैं तो उस बच्चे ने क्या नंबर सोचा है वो हमें पता चल जाएगा। तो जब बतलाया गया कि सिक्सटी फाइव आया तो फिर इसको सॉल्व करने के बाद एक्स का वैल्यू जो है फिफ्टीन निकल गया। तो उसने बतला दिया कि उसने फिफ्टीन सोचा था। इस तरह से सभी बच्चे आश्चर्यचकित हो जाते हैं। तो ये इक्वेशन ही है, इक्वेशन के द्वारा इस एक्स की वैल्यू, इस वेरिएबल की वैल्यू निकालने से पता चल जाता है इस गेम का। इस तरह से कई सारे चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए equation, setting up of an equation, equation को कैसे बनाया जाता है, तैयार किया जाता है, कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए यहाँ पे दिया गया है एक्स की वैल्यू अगर हम वन रखते हैं तो ये नंबर हमें नहीं मिलेगा, टू रखते हैं तो ये नंबर नहीं मिलेगा। इस तरह से रखते जाते हैं, या फिर इसको बनाने का, इसको सॉल्व करने का डायरेक्ट तरीका है, आगे बतलाया गया है। देखिए यहाँ पे इसी इक्वेशन को रखा गया, जो इक्वेशन को हम अभी दिखाएं उसी इक्वेशन को बतलाया गया है, इस तरह से रखा गया है। और x का जो वैल्यू निकलेगा तो उस बच्चे का सोचा हुआ नंबर निकल जाएगा। इसी तरह से दूसरे बच्चे के द्वारा दिया जाता है x Y Z, कुछ भी हम जो है वेरिएबल जो होता है मेरा, जिस जो नंबर हमें पता नहीं होता है उसको हम किसी लेटर में रखते हैं। देखिए यहाँ पे आगे दिया गया है देखिए यहाँ पे कुछ भी अल्फ़ाबेट रखते हैं, such as X Y Z L M, कुछ भी इस तरह से रख सकते हैं। वेरिएबल का मतलब होता है उसमें अनेक प्रकार के कुछ भी नंबर आ सकता है, उसका कोई निश्चित नहीं है, उसमें कोई भी नंबर आ सकता है, इसीलिए उसका नाम दिया गया वेरिएबल। सॉल्व करने का तरीका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बतलाया गया है what is equation. Equation सबसे फर्स्ट में यहाँ पे बतलाया गया है what equation is. Equation क्या होता है, तो इक्वलिटी, जिसमें इक्वलिटी का साइन होता है उसमें दो पार्ट होता है। यहाँ पे हम इसको लिख लेते हैं, ठीक है, इसमें दो पार्ट होता है, फोर एक्स प्लस फाइव जैसे कि हम लोग लिख रहे थे, और यहाँ पे सिक्सटी फाइव आ गया। इसमें क्या है, एक पार्ट ये है, इसको हम कहेंगे L H S, L H S, और दूसरा पार्ट ये है इक्वल टू के बाद इधर, इसको हम बोलेंगे आर एच एस। इसमें जैसे बतलाया जा रहा है L H S left hand side, हमारा हाथ जो है इधर लेफ्ट की ओर है तो ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया, राइट हैंड इधर होता है तो राइट हैंड साइड हो गया। ये दोनों इक्वल होता है, इसके बीच में इक्वल का साइन रहेगा, ठीक है। इन दोनों को इक्वल करना है, इक्वल का साइन रहेगा इसमें, तभी वो इक्वेशन होगा। जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है ये चीज़ ग्रेटर देन लेस देन का अगर साइन रहता है तो फिर वो इक्वेशन नहीं होता है, उसे हम इक्वेशन नहीं कह सकते। इक्वेशन में क्या होता है इसको आप देख सकते हैं, इक्वेशन में इक्वल टू यहाँ पे दिया हुआ है, इक्वल का साइन दिया हुआ है, और यहाँ पे जो है इधर भी एक्स है इधर भी एक्स है, तो यहाँ पे वेरिएबल जो है दोनों तरफ हो सकता है। हम इसको इधर भी रख सकते हैं, कहने का मतलब इधर भी हो सकता है और इधर भी हो सकता है, इन दोनों को हमें इक्वल करना होगा और इसमें x की वैल्यू हमें मिल जाएगा। इसको सॉल्व करने के दौरान एक चीज़ है कि आपको टोटल इसको इधर वाला जो पार्ट है इसको टोटल उठा के इधर कर सकते हैं और इधर वाला पार्ट को टोटल उठा के इधर कर सकते हैं। ऐसा करने के पीछे रीज़न क्या होता है कि कई बार ऐसा सॉल्व करने के दौरान हमें ऐसा करना पड़ता है जिससे हमें बनाने में सुविधा होता है, तो ऐसा हम लोग कर सकते हैं। और इसमें क्या होता है उस दौरान कोई भी साइन चेंज नहीं होता है। अगर एक नंबर को हम इधर करें, एक नंबर को इधर करें, तो उससे क्या होता है साइन चेंज करने की आवश्यकता पड़ता है। लेकिन आप टोटल उठा के इधर, टोटल उठा के इधर करते हैं तो उसमें साइन चेंज करने की आवश्यकता नहीं पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे जो है कुछ बनाकर दिखाया गया है, जैसे कि यहाँ पे आपको स्टेटमेंट दिया जाएगा, उस स्टेटमेंट के अनुसार जो है आपको उसको सॉल्व करना होगा। The sum of three times x, x three times अगर करेंगे, x into x into x क्या हो जाएगा, ये हो गया थ्री एक्स, ठीक है, three time x and eleven, and eleven मतलब एंड मतलब प्लस हो गया उसमें, प्लस एलेवन, तब हमें मिलता है is thirty two equal to thirty two. ये हमारा इक्वेशन बनता है, स्टेटमेंट जैसे कह रहा है उस तरह से आगे क्वेश्चन हमें मिलेगा। यहाँ पे देखिए ये आंसर यही दिया गया है। इसके अलावा आपको इस तरह का इक्वेशन ऑलरेडी बनाकर दे दिया जाएगा और उसमें आपको स्टेटमेंट लिखने के लिए दिया, दिया जाएगा। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आपको आगे मिलेगा। देखिए यहाँ पे ऑलरेडी बतलाया गया है कि इस तरह से इक्वेशन दिया गया है और उस इक्वेशन के अनुसार जो है आपको स्टेटमेंट लिखना है, इस तरह से दिया जाएगा। इसके अलावा इस चैप्टर में और भी कई चीज़ें हैं। इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका जो है, ठीक है, एक सॉल्व करने का तरीका यहाँ पे दिखाया गया है। ये बैलेंस है जिसको हम लोग तराजू कहते हैं, तो बैलेंस हो गया। तो इक्वेशन को बैलेंस करने का एक मेथड होता है जिसको बैलेंसिंग मेथड बोलते हैं, इसको बैलेंसिंग मेथड बोलते हैं, जिससे यहाँ पे दिया गया ए बैलेंस इक्वेशन, ठीक है, बैलेंसिंग मेथड होता है। आपको जैसे जैसे हम यहाँ पे बनाएंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा बैलेंसिंग मेथड। और एक मेथड होता है जिसको बोलते हैं, जो कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे ट्रांसपोजिंग, ठीक है, ट्रांसपोजिंग मेथड होता है एक, तो उस अनुसार से, और सबसे ज़्यादा जो है ट्रांसपोजिंग मेथड का उपयोग होता है, इस मेथड को हम सबसे ज़्यादा पढ़ेंगे। और बैलेंसिंग मेथड जो रहता है उसको हम कम से कम सिर्फ जानकारी प्राप्त कर लेंगे, बना लेंगे, और वो मेथड जो है इस तरह से बनाया जाता है। यहाँ पे देखिए ये जो है इसको बैलेंस किया जाता है, इसमें माइनस माइनस टेन था तो प्लस टेन कर दिया गया। इससे क्या होगा कि ये टेन ये टेन खत्म हो जाएगा और बचेगा थ्री पी। तो जब थ्री पी हमारे पास बचेगा तो फिर थ्री को ख़त्म करने के लिए हम इसको डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने के बाद जो हमें ओनली पी का वैल्यू मिल जाएगा, तो फिर हमारा इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। ये सारी चीज़ें जो है हम इक्वेशन जैसे जैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो सारा चीज़ आपको पता चलते जाएगा। इक्वेशन को सॉल्व करने के दौरान हमें क्या करना पड़ सकता है, एडिंग मतलब हमें जोड़ करना पड़ सकता है, सब्ट्रैक्ट करना पड़ सकता है, मल्टीप्लाई और डिवीजन, ये सभी चीज़ें करना पड़ सकता है। तो अगर इक्वेशन में देखिए यहाँ पे इक्वेशन जो दिया हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे मल्टीप्लाई है और यहाँ पे सब्ट्रैक्ट है, तो सबसे पहले ऐड या सब्ट्रैक्ट दिया रहता है, तो सबसे पहले हम उसको करेंगे, ये करेंगे, सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद जो है मल्टीप्लाई और डिवाइड जो है उसको सॉल्व करेंगे। इसके अलावा हम हमारे पास क्या है कि हमेशा जो है इक्वेशन दिया रहता है और उसको हम सॉल्व करते हैं, उसका सोल्यूशन निकालते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि हमारे पास सॉल्यूशन हो और उसका इक्वेशन हमें क्रिएट करना पड़े। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है इक्वेशन सॉल्यूशन नॉर्मल पथ, ये नॉर्मल मेथड हो गया। लेकिन ऐसा भी स्थिति हो सकता है सॉल्यूशन हमारे पास हो, इक्वेशन हमें बनाना पड़े, ये हो गया रिवर्स पथ, मतलब उल्टा काम करना हो गया ये। तो इस तरह का क्वेश्चन हमें मिल सकता है इसमें और उसको हमें सॉल्व करना होगा। तो चलिए पहले हम सॉल्व करते हैं 4.1 को। एक्सरसाइज 4.1 और क्वेश्चन नंबर 1 में इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। एक टेबल बना हुआ है, complete the last column of the table, last column ये है, ठीक है, इसको सॉल्व करने के लिए कह रहा है। और इसमें से whether the equation is satisfied, equation का यहाँ पे जो वेरिएबल है उस वेरिएबल का वैल्यू दिया हुआ है, तो ये जो वैल्यू दिया हुआ है ये वैल्यू यहाँ पे सेटिस्फाई हो रहा है या नहीं। अगर हो रहा है तो एस लिखेंगे, नहीं हो रहा है तो नो लिखेंगे। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बना सकते हैं नॉर्मली हम लोग इसको x इक्वल टू थ्री दिया हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है थ्री, एक्स की जगह पे थ्री रखेंगे, ठीक है, three plus three, three plus three, इसका एक्स की जगह पे थ्री रख दिए, plus three equal to three plus three कितना आ रहा है सिक्स, और यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे जीरो कह रहा है, इसका मतलब है कि ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, इसका मतलब हम लिखेंगे नो, यहाँ पे नो हो गया। और अब यहाँ पे x equal to zero कह रहा है और यहाँ पे x के जगह पे जीरो रखना है। चलिए यहाँ पे जीरो रखते हैं, यहाँ पे हम जीरो रख दिए, प्लस थ्री इक्वल टू वहाँ जीरो आना चाहिए। क्या जीरो आ रहा है? यहाँ पे जीरो प्लस थ्री थ्री आ रहा है, इसका मतलब है कि ये सेटिस्फाइड नहीं हो रहा है। इसका मतलब हम लिखेंगे यहाँ पे नो। और यहाँ पे फिर x equal to minus three, x के जगह पे माइनस थ्री रखते हैं, प्लस हो गया और फिर थ्री रखते हैं, इक्वल टू यहाँ पे जीरो आना चाहिए, तो यहाँ पे माइनस थ्री, थ्री में थ्री चला गया तो जीरो बचेगा, तो मतलब ये सेटिस्फाई हो रहा है, ये सही आ रहा है। तो यहाँ पे हम एस लिखेंगे, एस। अब आगे यहाँ पे x minus seven equal to one, तो x का वैल्यू सेवन बतला रहा है, तो अभी हम यहाँ पे सेवन रखते हैं x की जगह पे, और माइनस सेवन हो गया इक्वल टू कितना हो जाएगा, सेवन माइनस यहाँ पे सेवन में सेवन चला गया तो जीरो बच रहा है, तो जीरो बच रहा है तो यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। यहाँ पे तो वन कह रहा है कि वन बचेगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे नो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे x के जगह पे अब वैल्यू रख रहा है एट, तो x के जगह पे हम एट रख लेते हैं। उसके बाद माइनस सेवन दिया हुआ है, इक्वल टू हमारे पास कितना आ रहा है, एट में से सेवन चला गया तो वन बच रहा है, मतलब है कि एट जो है सेटिस्फाई कर रहा है x को, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एस, ये हो गया। अब यहाँ पे x equal to zero और यहाँ पे five into five into x दिया हुआ है, तो x के जगह पे हम क्या करेंगे, जीरो रखेंगे। Five into zero equal to twenty five क्या आएगा, फाइव और जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा, मतलब कि ये जो इक्वेशन है उसको सॉल्व करने में हमें जीरो मिल रहा है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, मतलब है कि ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है एक्स का वैल्यू, तो यहाँ पे नौ हो जाएगा। उसके बाद एक्स की वैल्यू अब फाइव दिया हुआ है, तो यहाँ पे फाइव और एक्स की जगह पे हम फाइव मल्टीप्लाई कर लेते हैं और फिर ये फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। अब जो है एक्स की वैल्यू सेटिस्फाई कर रहा है क्योंकि यहाँ ट्वेंटी फाइव और यहाँ भी ट्वेंटी फाइव आ रहा है सॉल्व करने के बाद, तो यहाँ पे हम एस लिखेंगे, एस। अब यहाँ पे x की वैल्यू माइनस फाइव दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम x के जगह पे माइनस फाइव कर लेते हैं, मल्टीप्लाई माइनस फाइव। अब क्या आएगा, इसको ट्वेंटी फाइव तो आएगा लेकिन माइनस में आएगा, twenty five minus twenty five, और यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है ट्वेंटी फाइव, इसका मतलब सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे नो। अब यहाँ पे दिया हुआ है एम बाई थ्री दिया हुआ है इक्वल टू टू, और एम के जगह पे माइनस सिक्स हमें रखना है, माइनस सिक्स बाई थ्री, तो माइनस सिक्स बाई थ्री, तो इसको हम अगर काटते हैं तो थ्री टू जा सिक्स हो गया, तो माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, माइनस टू, और यहाँ पे बतला रहा है टू, तो ये मैच नहीं कर रहा है, मतलब ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे हम नो लिखेंगे, नो। उसके बाद फिर यहाँ पे लेते हैं एम के जगह पे जीरो रखना है, तो जीरो और यहाँ पे थ्री, तो इसका वैल्यू जो है जीरो हो जाएगा। जीरो को किसी भी नंबर से हम डिवाइड करेंगे तो हमें जीरो मिलेगा, और यहाँ पे बतला रहा है टू, इसका मतलब है कि ये जीरो जो है सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो हम यहाँ पे नो लिखेंगे। और एक लास्ट जो बचा हुआ है इसमें एम की वैल्यू दिया हुआ है सिक्स, तो हम सिक्स लिख लेते हैं और नीचे में थ्री है तो थ्री टू जा सिक्स, टू बार में कट गया। इसका वैल्यू कितना आ रहा है, टू आ रहा है, तो टू हमें यहाँ पे भी टू दिया हुआ है, तो इसका मतलब है कि एम का वैल्यू सिक्स जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एस। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।